प्रथम तहलका न्यूज प्रशाशन ने एस्मा कानून लागू कर दिया था जिसके बाद से बिजली करमचारियों को यह हर्ताल वापस लेनी पड़ी है आपको बता दे की 21 फरवरी की राद करमचारियों ने 72 घंते की हर्ताल को शू किया था जिसके चलते शहर में ब्लेक आउट देखना पड़ा था तो वही आप प्रशाशन के द्वारा शहर में एस्मा कानून लागू कर दिया गया है जिसके बाद से बिजली करमचारियों की हर्ताल अलब खत्म हो चुकी है और खर्ताय के खत्म हो जाने से जल्द ही शहर में बिजली सेवा को बाहाल कर दिया जाएगा और बड़ी बात य है कि चंदीगाड में 30 साल के बाद प्रशाशन के द्वारा ये एस्मा कानून लागू किया गया था ये इस वाद की बड़ी ख़वर जो चंदीगाड से आ रही है एक बार फिर से आपको बता दे कि चंदीगाड में शुरू हुई बिजली करमचारियों के 72 घंटे की हर्ता अब खट्म हो चुकी है बता दे कि बीते मंगलवार की राद प्रशाशन ने एसमा कानून लागू किया था जिसके बाद से बिजली करमचारियों को घंटाल वापस लेनी पड़ी है आपको बता दे कि बीते 21 वारी की राद करमचारियों ने हर्तार शुरू कर दी थी जिसक आपको बता दे कि बीते मंगलवार की राद प्रशाशन ने एसमा कानून लागू कर दिया था जिसके बाद से बिजली करमचारियों को यह हर्ताल वापस लेनी पड़ी है दे कि 21 वारी की राद करमचारियों ने 72 घंते की खर्ताल को शुरू किया था जिसके चलते शेहर में ब्लेक आउट देखना पड़ा था तो वहीं आप प्रशाशन के द्वारा शेहर में एसमा कानून लागू कर दिया गया है जिसके बाद से बिजली करमचारियों की खर्ता अब खत्म हो चुकी है और खर्ताय के खत्म हो जाने से जल्द ही शेहर में बिजली सेवा को बहाल कर दिया जाएगा और बड़ी बात यह है कि चंदीगर में 30 साल के बाद प्रशाशन के द्वारा ये एसमा कानून लागू किया गया था ये इस वार्त की बड़ी ख़बर ज इसके बाद से अब बिजली करमचारियों को हर्ताल वापस लेनी पड़ी है आपको बता दे की बीते 21 वारी की रात करमचारियों ने हर्ताय शुरू कर दी थी जिसके बाद से शेहर में ब्लैक आउट हो चुगा था दोवाही आब एसमा कानून लागू होने से बिजली को बहाल कर दिया जाएगा ये इस वाद के बड़ी खबर जो चन्निगट सारी है